ऐसा करने से जोड़ों का दर्द और क्योंकि chickweed जो है पाचन शक्ति को बढ़ाने के लिए पेट और आंतों को जो है साफ करता है। नमस्कार दोस्तों, मैं विजय सैनी आपका mammal Bonsai में फिर से स्वागत करता हूं। दोस्तों, हमारे आसपास इतने सारी जड़ी बूटियां हैं जिनको हम रोजाना देखते हैं, लेकिन हमें पता नहीं कि इसके क्या लाभ हैं, इससे क्या फ़ायदा है। आज की video me मैं आपको एक ऐसे ही jadibuti पौधे के बारे में बताऊंगा जो कि आपके आसपास भी आपको देखने को मिल जाएंगे। मैं बात कर रहा हूं chickweed की। ये पौधा जो है ये आपने ज़रूर देखा होगा, ये ठंडे वातावरण में आसानी से पनपने लगते हैं। आप कभी अगर प्लांट नर्सरी में गए हैं तो वहाँ पे भी है, आपने देखा होगा जो पेड़ पौधे होते हैं उनके बीच में इस तरह के जो प्लांट आपको देखने को मिल जाएंगे। खेतों के किनारे या जहाँ पे नमी हो, छाया हो, ऐसी जगह पे ये बहुत आसानी से उग जाते हैं। ज़्यादातर लोग क्या है इनको काट कर पशु को खिला देते हैं, लेकिन ये हमारे लिए भी बहुत फ़ायदेमंद है। इसके सेवन करने से हमें बड़े-बड़े रोगों से निजात मिल सकती है। आज की video me hum chickweed की पहचान, फ़ायदे और इसके उपयोग के बारे में janenge. तो सबसे पहले हम बात करते हैं कि इस पौधे की पहचान कैसे करें, यानी अगर आपके आसपास ये पौधा है तो आप उसको पहचानेंगे कैसे। दोस्तों, chickweed का जो पौधा है ये 10 से 60 सेंटीमीटर लंबा हो सकता है और ये जो है प्लांट एक दूसरे में उलझ जाते हैं, यानी कि अगर आप एक प्लांट को ज़मीन से निकालना चाहेंगे तो उसके साथ बाकी भी आ जाएंगे, ये आपस में उलझ जाते हैं। ये आपको छायादार और जो नम जगह है वहाँ पे देखने को मिलेंगे। मेरे यहाँ तो ये पूरे, जैसे कि कोई पेड़ है उसकी छाया में जहाँ पे हल्की नमी रहती है वहाँ पे बहुत ज़्यादा फैल जाते हैं। ये ज़मीन पर फैल कर जो है उसे ढक लेते हैं, यानी कि ग्राउंड को कवर कर लेते हैं। इनकी जो पत्तियाँ हैं देखिए कितनी खूबसूरत है, ये बहुत ही छोटी-छोटी पत्तियां हैं। अगर इनको देखकर खाने का मन करे तो झिझकने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि हम इसको खा सकते हैं। और इसमें जो है बहुत से आवश्यक पोषक तत्व होते हैं जो हमारे शरीर के लिए बहुत फ़ायदेमंद है, जैसे B complex, vitamin A, D, calcium, potassium, phosphorus, sodium, magnesium, iron आदि। इसके अंदर देखिए सफ़ेद रंग का छोटा सा फूल आता है जो कि बहुत ही खूबसूरत लगता है और इसके तने जो है बहुत ही नाजुक होते हैं, आसानी से टूट जाते हैं और इसलिए इसको जो है ज़्यादातर लोग जो है सलाद के रूप में खाना पसंद करते हैं। Chickweed को और भी काफ़ी नामों से जाना जाता है, जैसे मुर्गे का पौधा, विंटरवीड, स्टारवीड, बुचबुचा आदि। इसका वानस्पतिक नाम stellaria media है। Chickweed जो है पित्त व कफ के दोष को शांत करता है, यानी कि किसी को पित्त की शिकायत है या कफ रहता है तो उसके लिए काफ़ी फ़ायदेमंद है। Chickweed के सेवन से कब्ज, पेट, आंत व खांसी जैसी बीमारियों के साथ साथ और भी बहुत सी समस्याओं से निजात हम पा सकते हैं। अब हम बात करते हैं कि इस jadibuti पौधों से हमें किन किन बीमारियों से छुटकारा मिल सकता है और कैसे हम इसका उपयोग कर सकते हैं। नंबर एक, त्वचा विकार में फ़ायदेमंद। chickweed का उपयोग एक्जिमा, खुजली आदि में किया जाता है क्योंकि इसके अंदर जो है एंटीऑक्सीडेंट, एंटी इंफ्लेमेटरी और एनाल्जेसिक गुण होते हैं, जिसके कारण खुजली, सूजन, रूखापन जैसी स्किन प्रॉब्लम से हमें निजात मिल जाती है। इसके लिए इसका रस निकालकर त्वचा पर लगाना चाहिए। इसके तेल को पानी में डालकर नहाने से भी एक्जिमा के लक्षणों से छुटकारा मिल सकता है। नंबर दो, जोड़ों के दर्द में फ़ायदेमंद। जोड़ों में दर्द होना, घुटनों में सूजन आना, दर्द रहना, ये बहुत बड़ी समस्या है आजकल। इन सबसे निजात पाने के लिए chickweed का उपयोग काफ़ी लाभदायक हो सकता है, क्योंकि इसके अंदर एंटीऑक्सीडेंट, एंटी इंफ्लेमेटरी और एनाल्जेसिक जो गुण है उनसे क्या है, सूजन जो है घुटनों में जैसे सूजन आ गई है, दर्द है, ये कम कर देगा उसको। और इसके लिए chickweed के पूरे पौधे का काढ़ा बना लीजिए। उस काढ़े से जहाँ पे आपको दर्द है या सूजन आ रहा है वहाँ काढ़े से इसकी सिकाई कीजिए। ऐसा करने से जोड़ों का दर्द और सूजन जो है कम होने लगेगी। नंबर तीन, खांसी में फायदेमंद। chickweed से खांसी और गले की खराश ठीक हो जाती है। इससे अस्थमा और सर्दी के जो लक्षण है वो भी ठीक हो जाते हैं। इसके लिए chickweed का काढ़ा बनाकर उसका सेवन करें। नंबर चार, किडनी रोग में फायदेमंद। chickweed एक मूत्रवर्धक jadibuti है, यानी कि ये पेशाब की गति को बढ़ा देता है, जो हानिकारक विषाक्त पदार्थों को और बैक्टीरिया को ख़त्म करता है, जिससे किडनी में कोई संक्रमण जो है वो नहीं होता। इसके लिए chickweed को आप इसकी जो पत्ती हैं उसको कच्चा खा सकते हैं, सलाद के रूप में खा सकते हैं। नंबर पाँच, अपच में फ़ायदेमंद। कब्ज और अपच ये दोनों बड़ी समस्या है जिससे आजकल लोग बहुत परेशान हैं। chickweed जो है इसका सेवन करने से इस समस्या से निजात मिल सकती है, क्योंकि chickweed जो है पाचन शक्ति को बढ़ाने के लिए पेट और आंतों को जो है साफ करता है। इसके लिए सुबह खाली पेट इसकी कुछ पत्तियां खा सकते हैं या इसके पौधे का एक से दो चम्मच रस निकाल ले और उसको एक गिलास पानी में मिलाकर पी ले। इससे अपच की जो समस्या है वो दूर हो जाएगी। नंबर छः, ब्लड सर्कुलेशन में फ़ायदेमंद। chickweed ब्लड सर्कुलेशन में भी फ़ायदेमंद है। नसों में किसी प्रकार की रुकावट हो या ब्लॉकेज हो गई हो तो उसको खोलने में भी ये काफ़ी फ़ायदेमंद है। chickweed क्या करता है, खून को पतला करके ब्लॉकेज को खोलने में हेल्प करता है ताकि खून नसों में आसानी से बह सके। इससे उच्च रक्तचाप में भी फ़ायदा मिलता है। नंबर सात, वजन कम करने में फ़ायदेमंद। chickweed वजन कम करने में भी फ़ायदेमंद है। इसके लिए सुबह खाली पेट chickweed की चाय का सेवन करना उपयुक्त रहता है। दोस्तों, ये jadibuti का पौधा जो है लगभग सभी जगह आपको देखने को मिल जाता है। आप भी अगर अपने आसपास देखेंगे तो आपको भी इसके पौधे आसानी से देखने को मिल जाएंगे। अगर आप में से किसी ने इसका उपयोग किया है कभी तो कमेंट करके ज़रूर बताएं कि आपने इसका उपयोग कैसे किया और आपको इसका क्या फ़ायदा हुआ। देखिए, मेरी कोशिश यही रहती है कि हमारे आसपास जितनी भी वनस्पति है, जितनी भी jadibuti पौधे होते हैं, हमें उन सब की जानकारी हो। I hope आपको वीडियो पसंद आई होगी। अगर वीडियो अच्छी लगे तो लाइक और शेयर करें। अगर आप चैनल पे नए हैं और चैनल को अभी तक Subscribe नहीं किया है तो चैनल को Subscribe करें। तो मिलते हैं एक नए video के साथ, तब तक अपना और अपने माता पिता का ख्याल रखिएगा। शुक्रिया।